अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome to Ayesha medical education. आज इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे erbs paralysis, ठीक है। बेसिकली ये क्या है, ये अपर अपर लिम्ब हमने स्टार्ट किया, उसमें हम लोगों ने brachial plexus पढ़ा था, ठीक है। ये क्या है, brachial plexus की clinical anatomy है, ठीक है। Erbs paralysis क्यों होता है कि brachial plexus में एक पॉइंट होता है जिसको हम बोलते हैं एब्स पॉइंट। अगर उस पॉइंट पर इंजरी हो जाती है तो हमारे पास हो जाता है erbs paralysis, ठीक है। Erbs paralysis के कुछ और भी नेम हैं, जैसे कि policeman's tip hand, porter's tip hand और उसके अलावा वेटर्स टिप हैंड, ठीक है। सबसे पहले हम देखेंगे साइट ऑफ इंजरी कि erbs paralysis होता है brachial plexus में इंजरी की वजह से, तो उसकी साइट क्या है। उसकी साइट है एब्स पॉइंट, जहाँ पर क्या है, एब्स पॉइंट क्या होता है कि इस पॉइंट पर छः नर्व्स जो हैं वो मीट करती हैं और ये वाला पॉइंट होता कहाँ पे है, brachial plexus के अपर ट्रंक में, ठीक है। अपर ट्रंक है, ठीक है, उसमें होगा एब्स पॉइंट, वहाँ पर होंगी छः नर्व्स जो मीट करेंगी, उस पॉइंट पे इंजरी होगी, ठीक है। अब हम ये brachial plexus का मैंने छोटा सा डायग्राम ड्रॉ किया है। ये हमारे पास क्या है, अपर ट्रंक, ठीक है। ये मिडल था और ये लोअर था, तीन ट्रंक थे ना हमारे पास brachial plexus के। सो अपर ट्रंक में क्या होगा, एब्स पॉइंट होगा। एब्स पॉइंट जहाँ पर क्या है, छः नर्व्स मीट करती हैं, one two three four five and six, ये छः नर्व्स जो हैं यहाँ पर मीट करती हैं। सो, इसको बोलेंगे एब्स पॉइंट। और अगर इस पॉइंट पे इंजरी हो जाती है तो क्या हो जाएगा हमारे पास, erbs paralysis हो जाएगा। ये है हमारे पास अपर ट्रंक, ठीक है, brachial plexus का। अब हम देखेंगे इसकी काज ऑफ इंजरी, कि इंजरी की काज क्या है, कि इंजरी हुई brachial plexus का जो कोड है, अपर ट्रंक है, वो ब्रेक हुआ, उसकी इंजरी हुई, कैसे हुई, ठीक है। उसकी काज है कि unduly separation of head from the shoulder. For example ये शोल्डर है, हेड है हमारे पास और ये क्या है, ये शोल्डर, ठीक है। अगर अनड्यूली सेपरेशन हो जाए, मीन फोर्स लगे कि दोनों की हेड और शोल्डर यूँ सेपरेट हो जाए और काफ़ी सारा डिस्टेंस आ जाए, तो क्या होगा हमारे पास, इस तरह से कुछ हो जाएगा। जब ये होगा, यहाँ पर होता है brachial plexus, तो उसका जो अपर ट्रंक है एब्स पॉइंट, वहाँ पर क्या हो जाएगी, इंजरी हो जाएगी, ठीक है। एंड अनड्यूली सेपरेशन की वजह से ये होता है हमारे पास। अब हम देखेंगे ये सेपरेशन किन किन कंडीशंस में होती हैं। ये हमारे पास बर्थ इंजरी में भी हो सकता है, ये ड्यूरिंग पार्चुरेशन यानी डिलीवरी में क्या होता है कि जब बेबी के हेड को पुल करते हैं तो सेपरेशन हो जाती है हेड की शोल्डर से, सो ये erbs paralysis होने का काफ़ी चांस होता है, ठीक है। उसके अलावा अगर हम फॉल करते हैं ऑन शोल्डर, यानी शोल्डर के बल अगर हम गिरेंगे तो हमारे पास erbs paralysis हो सकता है। उसके अलावा है ड्यूरिंग एनेस्थीसिया। ये थी तीन कंडीशंस जो काज बन सकती हैं erbs paralysis की, ठीक है। अब हम देखेंगे इसमें nerve root कौन सा इन्वॉल्व है। nerve root होता है हमारे पास C five and C six, यानी जो सर्वाइकल नर्व है, फिफ्थ और सिक्स सर्वाइकल नर्व है, उसका जो नर्व रूट है वो इन्वॉल्व है, ठीक है। C five, C six, C seven, C eight and T one, ये जो नर्व रूट होते हैं ये brachial plexus की फॉर्मेशन में इन्वॉल्व हैं। बट जो erbs paralysis में जो नर्व रूट आ रहे हैं वो सिर्फ दो हैं, C five and C six. इनको मैं रिमूव कर देती हूँ, कन्फ्यूजन ना हो, ठीक है। ये है एब्स पॉइंट है हमारे पास। आप खुद देखें पीछे से कौन से रूट आ रहे हैं, इसको और इसको, C five and C six. So इस erbs paralysis में कौन से रूट इन्वॉल्व हैं, C five and C six nerve root, ठीक है। अब हम देखेंगे मसल पैरालाइज्ड, कौन कौन से मसल पैरालाइज होते हैं। वही मसल पैरालाइज होंगे जिनको C five and C six, six nerve root जाता है, जिन नर्व्स का, ठीक है। उसमें आता है हमारे पास biceps brachii, deltoid, brachialis muscle and brachioradialis. उसके अलावा पार्शली जो है वो हमारे पास supraspinatus, infraspinatus and supinator muscle भी इन्वॉल्व हैं। ये वो मसल हैं जिनका paralysis हो जाता है। बेसिकली हम पढ़ ही erbs paralysis रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट आता है deformity and position of limb. क्या होगा कि जब हमारे पास paralysis हो जाएगा तो डिफॉर्मिटी हो जाएगी, जब डिफॉर्मिटी हो जाएगी तो लिम्ब की पोजीशन चेंज हो जाएगी, ठीक है, नॉर्मल से। हमारे पास जो अपर लिम्ब है उसमें हमारे पास आर्म आता है और फोर आर्म आता है। सबसे पहले हम देखेंगे आर्म की क्या पोजीशन हो जाती है। ये हो जाता है हैंग्स बाय साइड, मीन ऐसे लटका हुआ होता है साइड बाय साइड, ठीक है, and adducted and medially rotated. क्या है कि ये अडक्टेड होता है यूँ, यानी मिड लाइन की तरफ होता है, चिपका हुआ होता है और मीडियली रोटेटेड होता है, ठीक है। ये थी आर्म की पोजीशन। उसके अलावा हम फोर आर्म को देखें तो वो क्या होता है, एक्सटेंडेड होता है एंड प्रोनेटेड। सुपिनेशन ऐसे होती है, यानी प्रोनेशन प्रोनेटेड होता है और उसके अलावा एक्सटेंडेड होता है, यानी फ्लैक्स नहीं होगा, एक्सटेंड होगा और प्रोनेटेड होगा, ठीक है। ये थी लिम्ब की पोजीशन। अब देखेंगे डिसेबिलिटी। जाहिर सी बात है हमारे पास paralysis हुआ है तो डिसेबिलिटी भी हुई है, यानी कोई फंक्शन भी लॉस हुआ होगा, ठीक है। फॉलोइंग मूवमेंट्स लॉस्ट, कुछ मूवमेंट्स हैं वो लॉस हो जाती हैं। कौन सी मूवमेंट्स हैं वो हमारे पास abduction and lateral rotation of arm, ये दो मूवमेंट जो हैं वो लॉस हो जाएंगी, क्योंकि यहाँ खुद देखें हमारे पास अडक्टेड आता है, क्योंकि अडक्टेड क्यों है, चिपका हुआ, यानी एबडक्शन मूवमेंट इसकी लॉस हुई है, इसीलिए तो ये अडक्टेड है, ठीक है। एबडक्शन जो है वो लॉस हो जाएगी। मीडियली क्यों रोटेटेड है, मीडियली रोटेटेड है क्योंकि इसकी लेटरल रोटेशन जो है वो लॉस हुई हुई है, ठीक है। उसके अलावा हम देखें तो फोर आर्म क्या है, एक्सटेंडेड है और प्रोनेटेड है। एक्सटेंडेड क्यों है, क्योंकि इसकी फ्लेक्शन लॉस हुई हुई है, ठीक है। उसके बाद देखें तो प्रोनेटेड है because supination of the forearm वो लॉस हो चुकी है, बिकॉज सुपिनेटर मसल्स जो हैं उनका paralysis हो चुका है। उसके अलावा हम डिसेबिलिटी में देखें तो बाइसेप्स एंड सुपिनेटर जर्क्स जो है उनका लॉस हो जाता है और सेंसेशन लॉस हो जाता है हमारे पास डेल्टोइड मसल के लोअर एंड पर, यही यानी इस एरिया पर हमारे पास सेंसेशन लॉस भी हो जाता है, ठीक है। ये था हमारे पास Erb's paralysis. If you understand the video so please like, share and subscribe the channel. Thanks for watching.